नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर Supreme Court से निकलकर सामने आ रही है। आपको बताएं कि Rahul Gandhi, जिन्हें मोदी सरनेम केस में दो साल की सजा सुनाई गई थी, अब उस सजा को लेकर Supreme Court में उनके तरफ से याचिका दायर की गई थी और आज सुनवाई के बाद उनको जो दो साल की सजा सुनाई गई है उस पर Supreme Court ने रोक लगा दी है। यानी कि एक बार फिर से Rahul Gandhi आपको संसद में मोदी सरकार को घेरते नजर आ सकते हैं और इसी बार के मानसून सत्र में वो एक बार फिर से लोकसभा के अंदर गरजते हुए सुनाई दे सकते हैं। आपको बताएं कि गुजरात के सूरत ट्रायल कोर्ट में Rahul Gandhi के खिलाफ याचिका दायर की गई थी, जिसमें मोदी सरनेम को लेकर उनकी शिकायत की गई थी। ये मामला कई दिनों तक वहां चला और उसके बाद सूरत के ट्रायल कोर्ट ने उन्हें दो साल की सजा सुनाई। लेकिन दो साल की सजा होने के वजह से Rahul Gandhi, जो कि वायनाड से लोकसभा के सदस्य थे, उनकी सदस्यता चली गई और उसके बाद से ही लगातार कोर्ट के दरवाजे पर Rahul Gandhi दिखाई दे रहे थे। गुजरात हाई कोर्ट में भी वो पहुंचे थे, लेकिन वहां पर उन्हें राहत नहीं मिली। लेकिन आज Supreme Court में उन्हें राहत मिली है और Supreme Court ने उन्हें राहत देते हुए क्या कहा, ये सुनने की और समझने की जरूरत है। देखिए, Supreme Court ने कांग्रेस नेता Rahul Gandhi को राहत देते हुए कहा कि ट्रायल कोर्ट के आदेश का जो प्रभाव है वो बहुत ही व्यापक है। इससे न केवल Rahul Gandhi का सार्वजनिक जीवन में बने रहने का अधिकार प्रभावित हुआ, बल्कि उन्हें चुनने वाले मतदाताओं का अधिकार भी प्रभावित हुआ। Supreme Court का कहना है कि निचली अदालत के न्यायाधीश द्वारा अधिकतम सजा देने का कोई कारण नहीं बताया गया है। अंतिम फैसला आने तक दोष सिद्धि के आदेश पर रोक लगाने की जरूरत है। यानी कि Supreme Court ने जो दो साल की सजा Rahul Gandhi को सुनाई गई थी, फिलहाल उस पर रोक लगा दी है और Supreme Court ये जानने को इच्छुक है कि आखिरकार इस केस में Rahul Gandhi को अधिकतम सजा ही क्यों सुनाई गई, कि जो कि अधिकतम सजा दो साल की थी। अगर एक दिन भी कम सजा दी गई होती तो Rahul Gandhi की जो सदस्यता थी लोकसभा की वो बरकरार रहती, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। तो आखिरकार इसके पीछे कारण क्या था, अब ये Supreme Court जानना चाहता है और इसीलिए फिलहाल जो सजा सुनाई गई है Rahul Gandhi को दो साल की, उस पर फिलहाल रोक लगा दी गई है और ऐसे में जो कांग्रेस खेमा है वो काफ़ी गदगद है, विपक्षी खेमा भी काफ़ी खुश है। 2024 लोकसभा चुनाव काफ़ी नज़दीक आ रहा था और हर कोई इसी को लेकर चर्चा कर रहा था कि Rahul Gandhi का क्या होगा, Rahul Gandhi चुनाव लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, इस पर हर कोई चर्चा जरूर कर रहा था। प्रधानमंत्री बनने के प्रबल दावेदार थे विपक्ष के तरफ से, लेकिन अब जबकि Supreme Court ने फिलहाल मोदी सरनेम केस में जो Rahul Gandhi को सजा सुनाई गई थी उस पर रोक लगा दी है, तो ऐसे में ये उम्मीद जताई जा रही है कि Rahul Gandhi एक बार फिर से आपको संसद में, लोकसभा के अंदर केंद्र की सरकार को घेरते नजर आ सकते हैं, मोदी सरकार से सवाल पूछते नजर आ सकते हैं। और Rahul Gandhi कब तक संसद भवन में आपको नजर आएंगे, ये अनुमान लगाया जा रहा है कि सोमवार से मंगलवार तक वो संसद भवन में आपको दिखाई दे सकते हैं। लोकसभा के अंदर वो आपको मोदी सरकार को घेरते नजर आ सकते हैं। तो बड़ी खबर विपक्षी खेमे के लिए, बड़ी खबर कांग्रेस के लिए और राहत की खबर Rahul Gandhi के लिए कि वायनाड से जो 2019 में उन्होंने चुनाव जीता था, उनकी सदस्यता पर ग्रहण लग गया था, लेकिन अब एक बार फिर से उनकी सदस्यता बहाल हो सकती है। इस मामले में जो Supreme Court का आदेश है उसकी एक कॉपी जो है वो लोकसभा सचिवालय में भेजी जाएगी और वहां पर जो लोकसभा के अध्यक्ष हैं वो क्या कुछ फैसला लेंगे, ये देखने वाली बात होगी। बने रहिएगा Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।